Glass Onion is one of the most highly anticipated sequel of the movie called Nights Out ये movie मुझे पसंद इसलिए आये क्योंकि ये बहुत ज़दा charming है, बहुत ज़दा clever है It is highly entertaining as well as इसके पास बहुत सारे ideas थे explore करने के लिए तुम्हें यादे इस movie की announcement और उसके trailer ने हमें इतना ज़दा anticipation में रखा था इतना excited कर दिया था, फिर भी इसको देखके मुझे थोड़ा सा disappointment जरूर हुआ है मैं पता है बहुत ज़दा intrigued और invested था इस movie के लिए क्योंकि मुझे इसकी casting बहुत ज़दा पसंद आई थी और मुझे यही लग रहा था कि हर character का एक बहुत major role होने वाला है पर फिर movie के साथ देखा जाय तो I was a little wrong क्योंकि यार मुझे यही लगता है कि यार हर character को वो लोग 100% use कर ही नहीं पाएं याद है जो इसका original part है जो Knives Out 1 थी वो एक बहुत ही ज़दा unique और एक amazing सी ना mystery दिखाती है जो धीरे धीरे layers को explore करती है उसके comparison में दिखा जा तो यह movie बहुत ज़दा basic है and I'm not saying कि यह वाली movie बेकार है पर उसके पास ना उसके comparison में लेयर्स कम है तो यार movie का जो plot है वो basically हमें murder mystery investigation का setup और एक scenario दिखाते है एक private island पे वहाँ पे जितने भी लोग है वो actually group of friends है और फिर जब सारे friends आपस में मिलते है तो उनके around जितने भी events होते है वो इतने ज़दा interesting बन जाते है और फिर हमें धीरे धीरे समझ में आते है कि जितने भी वहाँ पे लोग है और जितने भी उनकी बाते है वो आपस में connected है और एक final scenario ना तुम्हें end में मिलता है मतलब अगर देखा जाए तो first half को वो लोग एक setup की तरह रखते है और धीरे धीरे करके ना second half में चीज़े reveal करते है तो यहाँ पर plot clear है और हमें यह भी पता है कि इस movie का genre mystery है तो इसमें mystery solve होने वाली है और problem यहाँ पर आते है कि movie हमें इतनी चीज़े देती ही नहीं कि हम लोग सोच पाई कि mystery actually है क्या मतलब तुम खुद देखो है जितने भी mysterious movies होती है हम लोग उसमें सोचते रहते कि यह चीज हो सकती है फिर यह चीज हो सकती है वो लोग हमें मौका ही नहीं देते सोचने का movie हमें first half में इतनी चीज़े reveal करती ही नहीं कि हम लोग उसका एक basic सा scenario बना पाए और second half में वो खुद ही सारी चीज़े reveal करतेती है anyways casting से मुझे इतनी ज़्यादे दिक्कत आई नहीं क्योंकि Daniel Craig, Edward Norton और जितनी भी सारे अक्टर से सब बहुत शांदार थे बस मुझे problem ना उनके character arc से आई है क्योंकि उनके character को इतना ज़्यादा explore ही नहीं किया जाता है it actually felt like here सारे characters को वो लोग बहुत अच्छे से use कर सकते थे पर सारी चीज़े waste हो जाती है तो पता बात यहाँ पर आती है कि इसका strong aspect जो वो इसकी story है वो इसकी mystery है क्योंकि इसकी mystery इतनी ज़्यादा strong है क्योंकि हमें कुछ पता ही नहीं होता है तो देखा जाए तो एक plus point भी और minus point भी है क्योंकि फर्स पार्ट में हमने बहुत चीज़े guess की थी और हुमें मजा भी आ रहा था और second half में वो लोग अच्छी mystery बताते हैं पर उसको हम लोग guess नहीं कर पाते हैं और एक और चीज़े जो मुझे इसकी पसंद आती है कि है इसकी जो editing है वो non-linear way में मतलब अगर chronological order पर सारी sequences दिखा देते हैं तो कुछ भी suspense नहीं बचता Cinematography तो देखो बहुत शांदार है, colors बहुत सुन्दर है, इनके जो character design है as well as costumes है वो लोग इतने अच्छे से portrait कर पाते हैं हमें उस sequence में समझ में आते है कि वो character actually क्या reveal करना चाहता है as well as बहुत बड़ा appreciation इसके location को जाते है जहां पर movie shoot की गई है तो देखो जो हमारी movie है वो हमारे first 50 minutes में character development ही दिखाती है उसके बाद जो आदा घंटा है उसमें पूरा एक नव reveal करती है story को और उसके plot twist को by this stage में समझ गया था कि अर सारी चीज़े reveal कर देगी और movie अब खतम हो जानी चाहिए पर उसके बाद भी मेरे पास 40-50 minutes और थे बस वहाँ पे मुझे बहुत जादा दुख है कि इस movie को थोड़ा जादा stretch कर दिया गया है मतलब वहाँ पे अगर movie को थोड़ा cut shot करके end कर देते ना तो movie मुझे actually और जादा पसंद आती anyways Glass Indian मुझे लगता है कि एक बार तुम्हें जरूर देखनी चाहिए और उस इससाफ से तो मुझे बताना कि अब तुम्हें movie कैसी लगती है इस movie के अपने भी बहुत सारे cool moments हैं पर यार कभी-कभी ऐसा होता है नहीं कि जो एक sequel होता है उसके खुद का एक stereotype बन जाता है कि वो जो specific movie है वो अपने जो first movie थी उससे better नहीं हो पाती है तो मुझे भी-कभी यही लगता है कि इस movie के साथ भी ऐसा ही हुआ है Overall it was a fun movie for me and I am rating this movie 6.9 stars out of 10 So guys thank you so much for watching this video और अगर तुम्हें वीडियो पसंद आए तो तुम जल्दी से इस video को like कर देना और अगर तुम चानल पर नहीं आयो तो यह प्लीज जल्दी से इस चानल को subscribe भी कर देना And I will see you guys in the very next video